चलो नेक्स्ट एग्जांपल है हमारा verify C H theorem, Cayley-Hamilton theorem for a equal to one two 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 and evaluate two a raise to four minus five a cube minus seven a plus six i. Okay, इसके पहले वाले दो एग्जाम्पल हम लोगों ने ch theorem के ऊपर ऑलरेडी कंप्लीट किया हुआ है। जो भी फर्स्ट एग्जाम्पल किया था उसमें हम लोगों ने A inverse and a raise to four calculate किया था। जो ch theorem के ऊपर हम लोगों ने सेकंड एग्जाम्पल किया उसमें एक बहुत बड़ा इक्वेशन दिया हुआ था, उसको सिंप्लीफाई किया। ओके, लेकिन ये दोनों एग्जाम्पल आपके थ्री इंटू थ्री मैट्रिक्स के थे। यहाँ पे अभी टू इंटू टू आया है और इसमें भी एक बहुत बड़ा इक्वेशन दिया है, उसको हम लोग यहाँ पे अभी सिंप्लीफाई करेंगे। ओके, तो इसका सिंप्लीफिकेशन मैट्रिक्स का कौन सा भी टाइप रहने दो, आपको सबसे पहले क्या फाइंड आउट करना है, the characteristic, the characteristic equation find out करना है। कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन का फॉर्मूला होता है A minus lambda I equal to zero. Okay, अभी इसका मीनिंग क्या होता है, जो भी आपका डायगोनल एलिमेंट है, डायगोनल एलिमेंट उसमें से लैम्बडा ये टर्म माइनस करो equal to zero. Three into three का सिंप्लीफिकेशन फॉर्मूला आप लोगों को मालूम है। अभी टू इंटू टू का सिंप्लीफिकेशन फॉर्मूला है lambda square minus sum of diagonal into lambda plus determinant of A equal to zero. इसका सिंप्लीफिकेशन फॉर्मूला ये है, lambda square minus sum of diagonal into lambda plus determinant of A equal to zero. Lambda square minus sum of diagonal, diagonal के एडिशन वन प्लस टू कितना होता है three, lambda plus determinant of A, A का डिटर्मिनेंट, अभी ये कैल्सी में नहीं करने का, थ्री इंटू थ्री कैल्सी में करने का, टू इंटू टू डायरेक्ट मिल जाता है। टू इंटू टू का डिटर्मिनेंट कैसे मिलता है, ये क्रॉस मल्टीप्लाई करो, वन इंटू टू टू हो जाएगा, minus compulsory two into two four हो जाएगा equal to zero. Then lambda square minus three lambda minus two equal to zero. ये हो गया आपका कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन। इसको हम लोग क्या बोलेंगे, कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशंस बोलेंगे। ओके, लेकिन ch theorem में हम लोग ये कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन को मैट्रिक्स में चेंज करते हैं। Okay, ch theorem state that, ch theorem state that this equation, this मतलब ये characteristic equation satisfy by matrix A, मतलब क्या होता है, लैम्बडा ए में चेंज करो और जहां पे भी कांस्टेंट है उसके साथ आई लिखो, इसको बोलते हैं हम लोग ch theorem का डेफिनेशन। ओके, लेकिन यहाँ पे आप लोगों को क्या बोला है, वेरीफाई करो, पहले वेरीफाई करो। ओके, मतलब ये इक्वेशन में वैल्यू सब्सटीट्यूट करके आप लोगों को आंसर जीरो आना चाहिए। तो कैल्सी में आप लोगों को ए स्क्वायर कैल्सी में मिल जाएगा, ए स्क्वायर का वैल्यू है Five six six eight minus three A मतलब जो क्वेश्चंस हम लोगों को दिया हुआ है वो one two two two, okay, minus two, I मतलब आइडेंटिटी मैट्रिक्स वन जीरो जीरो वन, इसका वैल्यू फिक्स होता है। ये पूरे इक्वेशन को सॉल्व करो, आपको डायरेक्टली आंसर जीरो मिल जाएगा। Therefore C H theorem verified. Okay, इसको सॉल्व करो, आंसर आपको जीरो मिल जाएगा। सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। अगर आपका कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन बराबर है, मैट्रिक्स इक्वेशन बराबर है, तो ये इक्वेशन आपका डायरेक्टली जीरो आ ही जाएगा, इसमें कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। ओके, क्लियर हो गया। अभी क्या करते हैं हम लोग, जो बड़ा वाला आप लोगों को इक्वेशन दिया हुआ है उसको हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, सिंप्लीफाई करेंगे। अभी वो इक्वेशन मैं यहाँ पे लिख के ले लेता हूँ। जहाँ पे भी बड़ा वाला इक्वेशन आता है वो डिवीजन मेथड से सॉल्व करने का। Two a raise to four minus five a cube, देखो अभी यहाँ पे, यहाँ पे फोर है, उसके बाद थ्री है, उसके बाद स्क्वायर होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे स्क्वायर नहीं है तो हम लोग उसको जीरो ए स्क्वायर कंसिडर करेंगे। ए स्क्वायर के बाद ए का टर्म होना चाहिए सेवन ए, और ए के बाद कांस्टेंट होना चाहिए सिक्स आई। ऐसे फॉर्मेट में लिख देने का। यहाँ पे जीरो ए स्क्वायर आपके पास नहीं था तो मैंने वो जीरो, सॉरी ये टर्म यहाँ पे नहीं था ए स्क्वायर का, तो मैंने यहाँ पे जीरो ए स्क्वायर एज्यूम किया। ओके, मेरे पास फर्स्ट टू और ये सेवन ए और सिक्स आई का ही टर्म था, ये मिडल वाला टर्म नहीं था, तो इसकी वजह से मैंने वहां पे जीरो ए स्क्वायर एज्यूम किया, क्योंकि हाईएस्ट टर्म फोर है तो उसके बाद थ्री होना चाहिए, उसके बाद टू होना चाहिए, उसके बाद ए होना चाहिए, उसके बाद कांस्टेंट होना चाहिए। ये फॉर्मेट है। और यहाँ पे हम लोग क्या लिखते हैं, ch theorem का definition, a square minus three a minus two I लिखेंगे। ओके, अभी ये दोनों का डिवीजन करेंगे। सबसे पहले कोएफिशिएंट देखो, यहाँ पे टू है, यहाँ पे वन है, तो टू इंटू वन ऊपर टू आएगा, मल्टीप्लीकेशन किया मैंने। ओके, उसके बाद यहाँ पे ए रेस टू फोर है, यहाँ पे ए स्क्वायर है, दोनों को इक्वल बनाने के लिए मुझे दो ए चाहिए, तो यहाँ पे ए स्क्वायर लिखा मैंने। यहाँ पे ए रेस टू फोर है ना, यहाँ पे ए स्क्वायर है, यहाँ पे चार ए है, यहाँ पे टू ए, दोनों को सेम बनाने के दो ए कम है, तो यहाँ पे ए स्क्वायर आ गया। फिर उसके बाद ये ऊपर वाला टर्म एडजस्ट करने के बाद ये ऊपर वाला टर्म हर एक एलिमेंट को मल्टीप्लाई होता है। यहाँ पे कोएफिशिएंट टू है, यहाँ पे वन है, तो टू इंटू वन टू आएगा। A square into a square मतलब ए रेस टू फोर बनता है। Two into minus three minus six आएगा, ए स्क्वायर इंटू ए मतलब ए क्यूब बनेगा। Two into minus two minus four आएगा, ए स्क्वायर इंटू आई तो ए स्क्वायर आएगा। फिर उसके बाद डिवीजन करते टाइम लास्ट इक्वेशन का साइन चेंज होता है, ये प्लस का माइनस, माइनस का प्लस, माइनस का plus, two a raise to four minus two a raise to four cancel हो जाएगा, minus five a cube plus six a cube, minus five में से सिक्स गया तो यहाँ पे ए क्यूब बचेगा, वन ए क्यूब बचेगा।
Zero plus zero a square plus four a square, तो यहाँ पे प्लस फोर ए स्क्वायर आएगा और ये remaining term minus seven a plus six i. Okay, ये वैल्यू मुझे रिमेनिंग मिल गया। चलो, इसका कोएफिशिएंट वन है, इसका कोएफिशिएंट वन है, तो ऊपर यहाँ पे वन आएगा, लेकिन सॉरी सबसे पहले साइन देखो, ये प्लस है, ये भी प्लस है, तो यहाँ पे प्लस आएगा। इसका कोएफिशिएंट वन है, इसका कोएफिशिएंट वन है, वन इंटू वन यहाँ पे वन आएगा। यहाँ पे ए के थ्री टर्म है, यहाँ के ए के दो टर्म है, तो इक्वल बनाने के लिए एक ए कम है आपके पास, तो ऊपर वाला टर्म एडजस्ट करने के बाद ये ऊपर वाला टर्म यहाँ पे हर एक टर्म को मल्टीप्लाई होता है, a into a square a cube बनेगा, a into minus three minus three a square बनेगा, a into minus two minus two a बनेगा। माइनस लिखते हैं यहाँ पे minus plus plus, a cube plus a cube minus a cube cancel, plus four a square minus sorry plus four a square plus three a square, तो यहाँ पे सेवन ए स्क्वायर बनेगा, माइनस सेवन प्लस टू मतलब यहाँ पे माइनस फाइव ए आ जाएगा और ये प्लस सिक्स आई बनेगा। ओके, अभी ये कब तक करते रहने का डिवीजन, यहाँ पे हाईएस्ट टर्म ए स्क्वायर है, ए स्क्वायर से कम वाला टर्म यहाँ पे आना चाहिए। यहाँ पे अभी इक्वल टाई अप हो गया, मैच टाई हो गया, ए स्क्वायर ए स्क्वायर आ गया, लेकिन इतना भी नहीं चलेगा, हम लोगों को ए स्क्वायर से कम चाहिए। ओके, लेकिन यहाँ पे इक्वल है तो फिर से आगे कंटिन्यू करो। यहाँ पे कोएफिशिएंट सेवन है, यहाँ पे कोएफिशिएंट वन है, तो यहाँ पे प्लस सेवन आ जाएगा, क्योंकि प्लस सेवन और ये वन इंटू सेवन बनेगा। ए स्क्वायर, यहाँ पे भी ए स्क्वायर है, यहाँ पे भी ए स्क्वायर है, तो ए के इक्वल टर्म हो गए, मतलब यहाँ पे कोई ए एडजस्ट नहीं होगा, तो इतना ही टर्म ऊपर आ जाएगा। तो ये सेवन, ये हर एक टर्म को मल्टीप्लाई करो, seven a square, seven into minus twenty one a, seven into two minus fourteen i, minus इसका इक्वेशन साइन चेंज हो जाएगा, plus seven a square minus seven a square cancel हो जाएगा, यहाँ पे plus sorry minus five a plus twenty one a, twenty one में से फाइव गया तो यहाँ पे sixteen a remaining plus plus six plus fourteen plus twenty i बनेगा। देखो ए स्क्वायर से ये टर्म कम हो गया, ए स्क्वायर है यहाँ पे, इससे कम चाहिए, ए कम है, तो डिवीजन कंप्लीट। इसको हम लोग रिमाइंडर बोलेंगे, इसको हम लोग क्वेश्चन बोलेंगे, इसको हम लोग डिवाइजर बोलेंगे। ओके, तो नीचे फॉर्मूला क्या होगा, given equation, given equation equal to question into divisor plus remainder. Okay, इसका सिंप्लीफिकेशन आगे करता हूँ। क्वेश्चन क्या है मेरा, a square minus three a minus two i, Then given equation equal to question का वैल्यू था two a square plus a plus seven into divisor था अपना a square minus three a minus two i plus remainder है अपना sixteen a plus twenty i. Okay, therefore ये ये टर्म है ना, ये टर्म ये ch theorem में जीरो हुआ है। A square minus three a minus two i ये ऑलरेडी हम लोगों ने जीरो किया हुआ है। देखो यहाँ पे a square minus three a minus two i ये ऑलरेडी जीरो हो चुका है। तो जीरो इंटू ये टर्म, जीरो इंटू ये टर्म क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे सिर्फ ये रिमाइंडर बचेगा sixteen a plus twenty i. Therefore sixteen a मतलब जो क्वेश्चन में दिया था वो matrix one two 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 plus twenty i मतलब आइडेंटिटी मैट्रिक्स। ओके, सिक्सटीन को अंदर मल्टीप्लाई करो, sixteen into one sixteen, sixteen into two thirty two, sixteen into two thirty two, sixteen into two thirty two plus twenty को अंदर मल्टीप्लाई करो, twenty into one twenty, zero zero twenty, दोनों मैट्रिक्स को ऐड करो, sixteen plus twenty thirty six, thirty two plus zero thirty two, thirty two plus zero thirty two, thirty two plus twenty thirty two, forty two, fifty two. ये है मेरा फाइनल आंसर। जो आप लोगों को क्वेश्चन में बड़ा वाला इक्वेशन दिया हुआ था वो इक्वेशन का वैल्यू है thirty six, thirty two, thirty two, fifty two. Okay, all clear.